रुकिये जराज सुनिये तो जब बात आपके फायदे की होने वाली है तो आप भाग रहे हैं ऐसा कैसे चलेगा ठीक इसी तरह से लगभग 15 साल पहले हमसे लखनव की एक होटल में एक लड़की ने बात किया हमने सुना कहरी ये क्या हो रहा है उस लड़की ने कहा कि आप दो काईदे के चक्कर में कौन नहीं चाहता हम भी रुक गए सर जी आए उनके वह हमसे पूछने लगे का करते क्या है हमने कहा किसान है हम तो कितना कमा लेते हैं हमने का कुछ नहीं बस घर का खर्च चल जाता है थोड़ा घूम टहल लेते हैं खेती से खाली होते हैं तो दस पा सेलरी नहीं आती ना तो वह हमारा कि पर्डे हमको देगा खेती हमारी सीजनल होती है और एक सीजन में हम लगबग एक ड़़लाख रुपिया बचा लेते हैं तू बोले तब तो आप 10,000 रुपए महीने बस कमा रहे है थोड़ा अपनी इंकम और बताइए कि और आपको कितन मिल जाए तो आप सही से रहेंगे हम सोचने लगे हमका अगर हमको पांच लाख रुपए साल के मिलें तो अच्छा बिजनेस चलेगा घर दुआर सब कुछ सिस्टम सही रहेगा बोले कि आप कितनी छोटी सोचके हैं आप अपनी ख्वाब को अपने सपने को और बड़ा करिए और बताईए कब कितना कमाना चाते हैं हम जुझलाहाट में आगे हम बोले हमको एक लाख रुपए महीना चाहिए वो बोले बस इतनी ही आपकी सोच है आज की जवाने में एक लाख में क्या होता है आप एक फ्लेट नहीं ले सकते बढ़िया से उसकी यह माई नहीं दे सकते बाकी लगजरी लाइफ की तो बात ही आप छोड़िये तो हमने कहा कि भी आच्छा हमको दस लाख रुपया महीना देते जिए दे सकते हैं आप वो बले आपको मिलेगा मेरे हिसाब से आप सिस्टम से काम करेंगे तो लगवक तीन से चार करोड रुपया आपको महीने का मिल देगा अब इतनी बड़ी रकम सुनकर मैं तो ख्वाब पालने लगा सोचने लगा कि कहां कहां रहूंगा कितना पैसा क्या करूंगा ये करूंगा वो करूंगा तमाम चीज़ सोस्ते सोस्ते अंत में हम आ गए कि ठीक है करना क्या है वो बले बस धाई लाख रुपया वन ट जादे लोगों को नहीं डूड़ना है बस तीन लोगों को डूड़ना है एक आपका मित दूसरा आपका रिष्तेदार तीसरा आपका पडोसी तीन लोगों को आपको बस पकड़ना है और हमारे साथ जोड़ना है इनकम बढ़ते करम में इतना इतना होने के बाद आपको इत ने खरीदी है तमाम बाते होने लगी जो मुझे